Hello friends, welcome to everyone in my YouTube channel Networking Tigers So, आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Modes of the Router जी हाँ दोस्तों यहाँ पे हम Router के Modes के उपर डिस्कस करेंगे जैसे कि आपने सुना होगा User Mode होता है, Setup Mode होता है, Roman Mode होता है Privilege Mode होता है and Global Configuration Mode होता है हमारे पास Router में So, आज इनी mode पे हम डिस्कस करेंगे कि User Mode क्या होता है, Setup Mode क्या होता है, Roman Mode क्या होता है और Global Configuration and Privilege Mode क्या होता है किस mode पे हम कितनी command को run कर सकते हैं और किस mode का क्या user तो आज किस वीडियो पे हम उस पे ही डिस्कस करने वाले हैं एंड लास्ट बाले वीडियो में जैसी कि हमने पढ़ा है Internal and External Component of the Router So, अगर आपको नहीं पता है कि Router में Internal और External Component कौन-कौन से होता है और किस component का क्या use होता है तो आप उन वीडियो को देख सकते हैं ओके दोस्तों तो चलिए फ्रेंड फिर स्टार्ट करते हैं एंड उससे पहले आपसे request है कि अगर आप नए इस चैनल पर तो चैनल को subscribe करें बैल आइकन को ज़रूर पैस करें जिसी कि आपको latest वीडियो को notification मिलते रहें चलिए फ्रेंड फिर स्टार्ट करते हैं ओकी दोस्तों तो अगर मैं बात करता हूँ router के modes के उपर तो router को जब हम on करते हैं तब हम 3 mode पे जा सकते हैं on करते time ही जैसे router है हमारे पास हमने उसमें power की भी लगाया उसको power provide किया और router को on किया तो router के जो सबसे पहले boot step program है वो run हुआ उसके बाद हम उसने iOS image को reload किया सारी process वहाँ पे चली जैसे router आपका proper तरीके से on हो चुका है OS image जो है वो उस पे load हो चुकी है RAM पे तो router आपका 3 mode पे जा सकता है on होते time ही कौन कौन से mode पे एक user mode पे setup mode पे and Batman mode पे okay जब हमारा router on हो रहा होता है तो on होते time ना router 3 mode पे जा सकता है user mode पे जा सकता है setup mode पे जा सकता है और roman mode पे जा सकता है user mode और setup mode पे कप जाएगा जब आप router को on करते हो तो वहांपे एक dialogue आता है system configuration dialogue उसमें लखा होता है enter the system configuration डone प्रैस यस और नौ तो अगर हमने वहाँ पर उस system configuration डायलोग में अगर हमने yes कर दिया तो हम किस mode पर आजाएंगे setup mode पर आजाएंगे जब हम router को on करते है तो हमारे पास एक system configuration डायलोग आता है अगर हमने उसमें yes कर दिया तो वो हमें न router डायलोग पे डायलोग देगा और अपने हिसाब से क्या कराएगा configure कराएगा मतलब वो कहाएगा पहले इसका hostname दो hostname हमने define किया फिर बोलेगा इसका enable का password assign करो जबकि हमें अगर enable का password नहीं भी assign करना है बट उस case में अगर enable का password assign नहीं करेंगे अगर हमने उस system configuration डायलोग पे क्या कर दिया यस कर दिया अगर हमने system configuration डायलोग पे no कर दिया तो हम किस mode पे आ जाएगे user mode पे आ जाएगे user mode का मतलब है कि user अपने according चीज़ों को configure कर सकता है और setup mode का मतलब है कि जो router के according router क्या होगा setup होगा जैसे router में feed का रखा है कि उसका enable का password assign होना चाहिए user mode का password assign होना चाहिए यह जो सारी चीज़े हैं वो assign होना चाहिए जबकि हमें assign नहीं भी करना है तो यहाँ पे जब तक आप उसको set जैसे उसमें option आया उसमें एक dialogue आया to assign the password on user mode जबकि हमें user mode पे password assign नहीं करना है अगर आप जब तक वहाँ पे उसको fill up नहीं करोगे तब तक आपके पास next dialogue नहीं आएगा तो आपको वहाँ पे वो चीज mandatory है आपको वहाँ पे देना ही पड़ेगा वो password assign करना ही पड़ेगा तभी आपके पास क्या आएगा next dialogue आएगा पड़ेगा तो देखो दोस्तों हम Cisco Packet Tracer पे आ चुके हैं अब हमें एक हम ले लेते हैं router 2621 सीरीज का यह हमने router ले लिया ओके तो हम इसको on करके CLI mode पे आते हैं तो सबसे पहले हमारे क्या होगा system boot step जिसका version का है 12.1 तो यह चीज हमने आपको बताया है कहाँ पे internal component of the router में यह चीज को बताया है हमने कि system boot step program हमारा कहाँ पे locate करता है ROM memory में किसमें ROM में यहाँ पे देखो हमारे पास एक dialogue आया जिसमें लिखा है system configuration dialogue अगर हमने यहाँ पे क्या कर दिया yes कर दिया तो हम किस mode पे आ जाएंगे setup mode पे किस mode पे आएंगे setup mode पे अगर हमने no किया तो किस mode पे आएंगे user mode पे आएंगे ओके मालो अगर मैं yes कर देता हूँ enter करो तो क्या गर है enter hostname तो हमें hostname define करना पड़ेगा अगर नहीं किया करना है तो अगर मैं यहां जब तक इस field को fill up नहीं करूंगा तब तक आपके पास next option नहीं आएगा तो अगर आपको आँगे step बढ़ना है एक step आँगे जाना है तो आपको यह यहां पे value assign करने पड़ेगी आप कुछी भी करूं जैसे हमने यहां पे assign कर दिया अब यहां पे बोला है enter enable password अगर मैं इस field को भी fill up नहीं करूंगा तो हमारे पास next option या एक step आँगे मैं नहीं बढ़ूंगा अगर मुझे एक step आँगे जाना है तो मुझे यहां पे यह field क्या करने पड़ेगी fill up करने पड़ेगी तो setup mode पे क्या होता है router अपने recording चीज़ों को क्या कराता है setup कराता है चाहे हमें requirement हो या न requirement हो उससे उसको कोई लेना देना नहीं है अगर मैं यहां पे no करता तो direct में किस mode पे पहुंचता user mode पे पहुंचता जैसे मैं आपको दिखाता हूं कि user mode पे कैसे जाते हैं और पैचानेंगे कैसे कि हम user mode पे हैं तो यहां पे ऐसा बनाऊगा router लिखा होगा मतलब उस router उस device का host name होगा और यहां पे greater than का symbol होगा इस चीज को आपको याद रखना है अगर greater than का symbol हो तुम किस mode पे हैं router के user mode पे हैं किस mode पे है router के user mode पे हैं अगर यहां पे greater than का symbol है यहां पे कुछ भी हो सकता है बट by default router ही रहता है लेकर अगर मालू किसी ने host name change कर दिया उस router का तो यहां पे r1, r2 जो भी लिखा होगा लेकर यह symbol हमेशा fix रहेगा अगर आप user mode पे हो तो यह greater than का symbol होगा आपके पास जैसे कि यह router है और इसको मैं फिर से on, off किया फिर से on किया तो यह देखो फिर से decompress कर रहा है अपने ios image को यह हमने बताया था आपको जहां पे internal component हमने discuss किया थे तो यह हमने आपको बताया था internal component में okay कि router क्या होता है जो ios image होता है उसे decompress करता है तो अगर हमने यहां पर no कर दिया yes करके हमने देख लिए था अगर हमने no कर दिया तो हम किस mode पे आएँगे user mode पे आएँगे देखो यहां पे लिखा एना router और यह greater than का symbol है तो greater than का symbol का मतलब क्या है हम किस mode पे है यूजर mode पे है अब बात आती है ये कि अगर मैं यहाँ पे yes करता हूँ जैसे हमने पहले का रखा था और इस situation से हमें बापिस user mode पे आना है क्योंकि user mode पे क्या होता है यूजर अपने according चीजों को configure कर सकता है उस वे जो configure करना है वही करेगा तो अगर मुझे बापिस आना है तो मैं कैसे आऊंगा अगर मालू दोगे से मेरे से यास हो गया अब मुझे यहां से बापिस आना है तो बापिस कैसे आएंगे फिर उसके लि यूजर मूट प्यादाएंगे देखो मैं आपको दिखाता हूं यसी यह router है ओके अब यहां पर मैं इसको फिर से restart करता हूं तो off करो फिर से on किया यह फिर से ios image को decompress कर रहे और अगर मैं yes करता हूं setup mode पर पहुंसता हूं तो मैं बापिस कैसे आऊंगा वहां पर जिसे मालूम मैंने यहां पर yes कर दिया यहां पर भी yes कर दो अब मैं इस mode पर आ गया setup mode पर आप मुझे बापिस से जाना है किस mode पर user mode पर तो मैं कैसे जाओंगा उसके लिए मैंने बोला c कर दो आप जैसे प्रेस करोगे ctrl c आप बापिस से किस mode पर आ जाओगे user mode पर आ जा लिख रखा है Roman mode तो Roman mode का क्या यूज है और कैसे हम जाएंगे Roman mode पर तो देखो Roman mode लाइक है recovery mode Roman mode के हमारे recovery mode जैसे की मालो router में हमने password assign कर दिया अब मैं password भूल गया उसका user mode का मैंने password assign कर दिया कि जब भी कोई user अगर router की user mode पर आता है तो उससे password password पूछे 123 चलो मालो मैंने assign किया था 123 अब दूसरा बंदा आया उसको नहीं पता कि इसका password क्या है 123 चलो मैं ही भूल गया इसका password मेंने क्या assign कर रखा था हूं तब हम उस password को कैसे break करेंगे बट मैं चाहता हूं कि जो router का configuration है जैसे मैंने उस पे routing protocol चला का रखा है net configure का रखा है ACL configure का रखा है वो सारी configuration मेरी ना जाए सिफ password जो है वो break हो जाए तो मुझे data को क्या करना है रिकबरी करना है और हमें सिफ password को break करना है तो अफर हमें किस mode की requirement पढ़ेगी roman mode की requirement पढ़ेगी तो roman mode पर हम दो तरीके से जा सकते हैं एक तो manually जा सकते हैं एक by default जा सकते हैं तो अगर हमें roman mode पर manually जाना है तो manually कैसे जाएंगे